नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel crazy fantasy guruji में। आज की इस वीडियो में हम TNPL का ग्यारहवां मुकाबला कवर करने वाले हैं। मुकाबला होने वाला है CSG vs DD के बीच में मुकाबला होगा। ये मुकाबला शाम को तीन बजे होने वाला है और जैसा कि आपको पता ही होगा, इस मुकाबले का वेन्यू रहने वाला है डिंडीगुल में ये मुकाबला खेला जाएगा। और इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट की बात करें तो इस ग्राउंड की पिच बैटिंग फ्रेंडली पिच होने वाली है दोस्तों। इसका हाई स्कोर 210 रन प्लस रहने वाला है दोस्तों। और इसकी एवरेज स्कोर की बात करें तो 160 प्लस रहने वाला है। और हेड टू हेड की बात करें तो इन दोनों टीमों के बीच में पांच मुकाबले खेले गए हैं, जिनमें से CSG की टीम ने एक भी मुकाबला विन नहीं किया और DD की टीम ने पांच मुकाबले विन किए हैं। तो आइए इन दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करते हैं। तो पहले बात करते हैं CSG की टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो नंबर एक पर प्रदोष पुल की बात करें तो लेफ्ट हैंड बैट्समैन, रिसेंट के मैचों की बात करें तो छः रन, पच्चीस रन, अट्ठासी रन हेड टू हेड मुकाबले इन्होंने दो मुकाबले खेले हैं, सत्तर रन बनाए हैं और बत्तीस का एवरेज स्कोर है। और इस वाले वेन्यू की बात करें तो वेन्यू पर चार मुकाबले खेले हैं और बीस रन बनाए हैं, चार का एवरेज स्कोर है इस वाले वेन्यू पर। अगर दोस्तों ये फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करते हैं तो ये फ्लॉप होने के चांस बहुत ज़्यादा हैं और सेकंड इनिंग में बल्लेबाजी करते हैं तो ये आपको रन बनाकर देने वाले हैं। इसके बाद बात करते हैं अन जगदीशन की, राइट हैंड बैट्समैन, रिसेंट के स्कोर की बात करें तो चार रन, तेरह रन, पैंतीस रन, उन्नीस रन, एक रन। और, और हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें तो तीन मैच, बानवे रन, इकतीस का एवरेज स्कोर रहा है। और अगर वेन्यू पर बात करें तो पंद्रह मैच खेले हैं, छः सौ पचास का रन है और चौवन का एवरेज स्कोर है इस वाले वेन्यू पर। तो इस बंदे का फॉर्म बहुत अच्छा है। ये आपके लिए ग्रैंड लीग में और स्मॉल लीग में दोनों के लिए ट्रम्प प्लेयर रहने वाला है, तो इन्हें आप अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो। इसके बाद बात करते हैं Santosh Shiv, left hand batsman, recent के मैचों की बात करें तो चौदह चौदह रन हेड टू हेड इन्होंने कोई मुकाबला नहीं खेला। वेन्यू पर दो मैच, तिहत्तर रन, छत्तीस का एवरेज स्कोर रहा इनका, तो कोई खास स्कोर नहीं है इनका। तो इसको छोड़कर हम बाबा अपराजित पर नज़र डालें। बाबा अपराजित रिसेंट के मैचों की बात करें तो बारह रन, जीरो विकेट, छियालीस रन, एक विकेट, उनतीस प्लस दो विकेट, चार रन प्लस एक विकेट। हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें तो पाँच मुकाबले खेले हैं इन्होंने, एक सौ बत्तीस रन बनाए हैं, इक्कीस का एवरेज स्कोर रहा है। इस वाले वेन्यू की अगर बात करें तो चौदह मैच खेले हैं, तीन सौ अठहत्तर रन, इक्कीस का एवरेज स्कोर है। तो दोस्तों रिकॉर्ड इनका इतना बेहतर नहीं बोल रहा, बैटिंग से तो कर रहे हैं लेकिन बॉलिंग से इतना कुछ नहीं कर रहे। तो इसके बाद बात करते हैं संजय यादव की। रिसेंट के मैचों की अगर बात करें तो दो विकेट, बाईस run plus zero wicket, इकतीस run, इक्कीस run, zero wicket. Head to head मुकाबले खेले हैं इन्होंने, पांच मुकाबले खेले हैं जिनमें से एक सौ इकतालीस रन बनाए हैं, पैंतीस का एवरेज स्कोर रहा है। अगर इस वाले वेन्यू पर बात करें तो तेरह मुकाबले खेले हैं, एक सौ सॉरी चार सौ एक रन और चालीस का एवरेज स्कोर रहा है इस वाले वेन्यू पर। दोस्तों इनका परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस है। इन्हें आप जीएल में और स्मॉल लीग में दोनों सीबीसी में भी ट्राई कर सकते हो। बाकी सीबीसी के लायक ये खिलाड़ी आज की इस मैच में होने वाले हैं। तो इसके बाद हम बात करते हैं हर्ष कुमार की। रिसेंट के मैचों की अगर बात करें तो इनका फॉर्म देखा जाए तो बत्तीस प्लस जीरो विकेट, बारह प्लस दो विकेट, आठ plus one wicket, zero wicket. Head to head मुकाबलों की बात करें तो सात मैच खेले हैं, सैंतालीस रन, सात का एवरेज स्कोर है। इस वाले वेन्यू पर अगर बात करें तो आठ मैच खेले हैं, एक सौ इक्कीस रन बनाए हैं, इक्कीस का एवरेज स्कोर रहा है दोस्तों इस वाले वेन्यू पर। इसका बहुत अच्छा प्लेयर है। फर्स्ट इनिंग में इनकी बैटिंग आ जाती है और सेकंड इनिंग में इनकी बैटिंग नहीं आती। फर्स्ट इनिंग में ये बॉलिंग करने वाले हैं, तो बहुत ही अच्छा प्लेयर है, आप इन्हें लेकर चल सकते हो। इसके बाद बात करते हैं नंबर सात पर शशिदेव। रिसेंट मैचों की अगर बात करें तो तेईस रन, चार रन, चार रन, पैंतालीस रन। हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें तो नौ मुकाबले खेले हैं, एक सौ इक्यानवे रन, चौबीस का एवरेज स्कोर है। वेन्यू पर अगर बात करें तो ग्यारह मैच खेले हैं, दो सौ अठानवे रन है, सत्ताईस का एवरेज स्कोर रहा है दोस्तों। दोस्तों हो सके तो इसे ट्राई मत करना, ग्रैंड लीग में कभी बैटिंग आती है तो कभी नहीं आती। इसके बाद बात करते हैं नंबर आठ पर रामालिंग रोहित की। तो इसके रिसेंट मुकाबलों की बात करें तो zero wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket. इनका कोई भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिख रहा अभी तक। तो हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें तो दो मुकाबले तीन विकेट। वेन्यू पर अगर बात करें तो ग्यारह मैच खेले हैं, छः विकेट। देखिए दोस्तों ये इसमें इस वाले मैच में भी फ्लॉप ही रहने वाले हैं। इसका वेन्यू पर स्कोर देखे तो और हेड टू हेड में स्कोर देखे तो कुछ इतना कोई खास नहीं रहने वाला है। अब बात करते हैं नंबर नौ पर राहिल शाह की। वेन्यू अब बात करते हैं नंबर नौ पर राहिल शाह की।
रिसेंट के मैचों की बात करें तो एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट। हेड टू हेड मुकाबलों में नौ मैच खेले हैं, बारह विकेट लिए हैं। वेन्यू पर पंद्रह मैच और बारह विकेट लिए हैं। तो दोस्तों इस वाले मैच में भी ये आपको एक से दो विकेट निकाल कर देने वाले हैं, तो आपके लिए मस्त पिक रहने वाले हैं। इसके बाद बात करते हैं नंबर दस पर सेलिब्रेशन। इसके रिसेंट मुकाबलों की बात करें तो zero wicket, zero wicket, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट। हेड टू हेड में इन्होंने कोई मैच नहीं खेला। वेन्यू पर तेरह मैच खेले हैं, अठारह विकेट लिए हैं। इनका कंप्लीट नहीं है, कोई और करेंगे कि ना करेंगे, थोड़ा सा डाउट लग रहा है। इसके बाद नंबर ग्यारह पर लोकेश राज, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक wicket, zero wicket. Head to head मुकाबलों में चार मैच खेले हैं, आठ विकेट है। वेन्यू पर चार मुकाबले, दो विकेट। डिंडीगुल के खिलाफ हैं, चार मैच खेले हैं, आठ विकेट ले चुके हैं। तो आपको इस वाले वेन्यू पर भी एक से दो विकेट यहाँ पर लेके देने वाले हैं, तो इन्हें आप बिल्कुल से ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों सीएसजी की टीम की प्लेयरों की एनालिसिस तो हम कर ही चुके हैं। अब बात करते हैं डीडी की, यानी कि डिंडीगुल की। तो नंबर एक पर बात करें Shivam Singh, right hand batsman. Recent के मैचों की अगर बात करें तो नौ run, अड़तालीस रन, हेड टू हेड में कोई मैच नहीं खेला। वेन्यू पर एक मैच नौ रन बनाए हैं, तो कोई खास रिकॉर्ड नहीं है इनका। तो ये इसको आप मिनी जीएल में ट्राई करके जा सकते हो। इसके बाद बात करते हैं Vinod Kumar, left hand batsman. Recent की अगर बात करें तो छः run, zero run, तियालीस run, ग्यारह रन। हेड टू हेड अगर बात करें तो एक मैच ग्यारह रन, वेन्यू पर एक मैच छः रन। इनका भी कोई खास ज़बरदस्त परफॉर्मेंस नहीं है इस वाले वेन्यू के अंदर। अब इसके बाद नंबर तीन पर बात करते हैं एस अरुण की, तीन मैच जीरो विकेट, एक wicket, zero wicket, अठारह run, एक run. Head to head की अगर इनकी बात करें तो दो मुकाबले खेले हैं और पैंतालीस रन बनाए हैं, बाईस का एवरेज स्कोर है इनका इस वाले वेन्यू पर, इस वाले मैदान पर सॉरी। वेन्यू की अगर बात करें तो तीन मैच खेले हैं, बयालीस रन है, चौदह का एवरेज स्कोर है, तीन इनिंग में जीरो विकेट। तो दोस्तों ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, तो इन्हें हम लेकर चलने वाले हैं। इसके बाद बात करें बाबा इंद्रजीत, अठहत्तर रन, बाईस रन, दस रन, नौ रन। हेड टू हेड की अगर बात करें छः मैच खेले हैं, एक सौ सोलह रन, दो का एवरेज स्कोर है। वेन्यू पर अगर बात करें दस रन के, वेन्यू पर अगर बात करें दस मैच खेले हैं, तीन सौ पचास रन और अठावन का एवरेज स्कोर है। मैं यहाँ पर दो प्लेयरों की प्रेफर करने वाला हूँ, बाबा इंद्रजीत और जगदीशन को आप यहाँ पर लेके चल सकते हो। फॉर्म बहुत ही गजब का फॉर्म है इनका। नंबर पाँच पर बात करते हैं आदित्य गणेश, रिसेंट की बात करें तो बाईस रन, बीस रन, दस रन, तेरह रन, अट्ठाईस रन। हेड टू हेड मुकाबलों में छः मुकाबले खेले, एक तो एक सौ उनतालीस रन बनाए हैं, पैंतीस का एवरेज स्कोर रहा है। वेन्यू पर अगर बात करें तो पाँच मुकाबले खेले, एक सौ चौदह रन बनाए हैं, अट्ठाईस का एवरेज स्कोर रहा है इनका। इस वाले वेन्यू पर आपको बीस से तीस रन बनाकर देने वाले हैं और चौके छक्कों के लिए जाने जाते हैं, तो इन्हें आप अपने टीम में लेकर चल सकते हो। इसके बाद नंबर छः पर सार्थ कुमार, रिसेंट पाँच रन, रिसेंट पाँच रन। हेड टू हेड की अगर बात करें तो कोई मुकाबला नहीं खेला, वेन्यू पर कोई मुकाबला नहीं खेला, तो इनको हम यहाँ पर ड्रॉप करने वाले, वैसे भी इनकी कोई खास वो नहीं है परफॉर्मेंस, तो इनको हम ड्रॉप आउट करके चलने वाले हैं। नंबर सात की अगर बात करें तो सुपोत भाटी, तीन विकेट, उन्नीस रन, दो विकेट। हेड टू हेड पर कोई मैच नहीं खेला। वेन्यू की अगर बात करें तो एक मैच, तीन विकेट। तो दोस्तों इसकी बॉलिंग की बात करें तो एक मैच खेला है, तीन विकेट लिए है, बॉलिंग बहुत ज़बरदस्त है और इनको आप अपनी जीएल टीम में लेकर चल सकते हो। नंबर आठ पर भूपति कुमार, इनका कोई खेलने वाला चांस नहीं है और ये भी वैसे भी फ्लॉप रहने वाले हैं, तो इनको मैं यहाँ पर ड्रॉप आउट करके चलने वाला हूँ। इसके बाद बात करें नंबर नौ पर वरुण चक्रवर्ती, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो wicket, zero wicket. Head to head में दो मैच खेले हैं, पाँच विकेट। वेन्यू पर नौ मैच खेले हैं, नौ विकेट। बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस रहने वाला है इस वाले वेन्यू पर और इस वाले मैच के अंदर भी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस रहने वाला है इस वाले मैच के अंदर, तो इन्हें आप मिनी जीएल में लेकर चल सकते हो। इसके बाद नंबर दस पर ये शायद थोड़ा सा इन दोनों प्लेयरों का डाउट देखने को, शायद ये दोनों प्लेयर। अब बात करते हैं नंबर दस और ग्यारह की। अब बात करते हैं नंबर दस और ग्यारह की। शायद दोस्तों ये प्लेयर इस वाले मैच में खेलने वाले नहीं है। अगर कोई भी चेंजिंग अगर टीम में होती है तो हम आपको टेलीग्राम के थ्रू इन्फॉर्मेशन दे, दे देंगे। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जाइए जाके वहाँ से टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। और और आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।